Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो हिमाचल प्रदेश में आज आयोजित किया गया था LT_Commission के संपूर्ण प्रश्न पत्र को। पूर्ण आशा की जाएगी कि सभी प्रश्नों के उत्तर सही दिए जाएं, पर फिर भी लगता है कि किसी प्रश्न का उत्तर गलत दिया गया है तो आप हमें बता सकते हो, ठीक है ना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला जो प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है, सिंध में मोहम्मद बिन कासिम से किस राजा ने युद्ध किया था? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा पहले का, तो वो हो जाएगा सी, दाहर ने किया था। अगला प्रश्न है दो, शब्दानुशासन किस प्राचीन विद्वान की रचना है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प सी, आचार्य हेमचंद्र की रचना हो जाएगी ये वाली। तो अगला प्रश्न है तीन, संदेश रासक को आदिकाल की किस काव्यधारा में स्थान देंगे? तो यहाँ पर सही विकल्प होना चाहिए बी या डी में से एक, ठीक है ना। हम सही मानेंगे डी को, बाकी देखते हैं क्या होता है ऑफिशियल आंसर की में। अगला प्रश्न है चार, अपभ्रंश का मुख्य छंद क्या है? जो अपभ्रंश का मुख्य छंद माना जाता है तो ये होगा दोहा या दोहा। चौथे का सही विकल्प सी हो जाएगा। फिर है पांच, पाहुन दोहा के रचयिता कौन होंगे? तो जो पाहुन दोहा के रचयिता होंगे तो ये होंगे मुनि राम सिंह। पांचवें का सही विकल्प डी हो जाएगा। आगे है छठा, हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास किस भाषा में रचा गया था? तो ये रचा गया था आपके फ्रेंच भाषा में। सही विकल्प ए हो जाएगा यहाँ पर छः का। अगला प्रश्न है सात, हिंदी साहित्य इतिहास के काल विभाजन का प्रथम प्रयास किसने किया था? तो ये किया था जॉर्ज ग्रियर्सन के द्वारा। विकल्प में ये कहीं नहीं है तो विकल्प डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आठ, निम्न में से कौन कृष्ण भक्त कवि नहीं है? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा आठवें का बी, धर्मदास। अगला प्रश्न है नौ, इसमें पूछा गया है दिव्य प्रबंधम किनके पदों का संग्रह है? तो ये हो जाएंगे विकल्प बी, आलवार संतों का। नौवें का सही विकल्प बी हो जाएगा। आगे है दस, ब्रह्मसूत्र उपनिषद और भागवत को संयुक्त रूप से क्या नाम दिया जाता है? तो ये दिया जाता है प्रस्थानत्रयी। दसवें का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है ग्यारहवां, माधवानल कामकंदला रचना किस कवि की है? तो मुझे लगता है सही विकल्प यहाँ पर सी होना चाहिए। बाकी गणपति चंद्र, जो गणपति होगा विकल्प ए, फिर कुशल लाभ होगा, यहाँ पर कुरा लाभ लिखा है, ये कुशल लाभ होगा। वैसे तो इन तीनों भी, इन तीनों ने भी इसकी रचना की थी, पर सबसे अच्छी या प्रमाणिक मानी जाती है आलम की। बाकी ऑफिशियल आंसर की में देखेंगे इसका क्या उत्तर माना जाता है। मेरे हिसाब से ये प्रश्न डिलीट होगा। अगला प्रश्न है बारह, कृष्ण का सर्वप्रथम उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? तो यहाँ पर बी होना चाहिए, पर कई कई जगह यहाँ पर ब्रह्मचरित भी दिया है, तो देखते हैं इसका भी क्या माना जाएगा ऑफिशियल आंसर की में।
अगला प्रश्न है ये, माधव हम परिणाम निराशा किसकी पंक्ति है? तो दोस्तों ये कई जगह तो बता रहे हैं, ये होगी आपकी विद्यापति की रचना, पर कई जगह सूरदास भी दे रहे हैं, इसे भी हम पेंडिंग रख देते हैं। मेरे हिसाब से यहाँ पर विकल्प ए सूरदास होना चाहिए, बाकी देखते हैं क्या है। अगला प्रश्न है चौदह, अंगद पैज ग्रंथ के रचयिता कौन होंगे? तो ये हो जाएंगे विकल्प ए ईश्वरदास। अगला प्रश्न है पंद्रह, पहला था चौदह, दूसरा अब, अब है पंद्रह, इसमें पूछा गया है महापुराण किस कवि की रचना है? तो जो महापुराण होगी ये आपकी हो जाएगी पुष्पदंत की रचना। पंद्रह का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है सोलह, रीतिकाल को निम्न में से कौन सा नाम नहीं दिया था? तो रीतिकाल को कौन सा नाम नहीं दिया था? तो ये प्रचार काल नहीं दिया गया था, बाकी कलाकाल, श्रृंगार काल ये नाम दिए थे। अगला प्रश्न है सत्रह, रघुनाथ अलंकार किसकी रचना है? तो जो रघुनाथ अलंकार रचना होगी सेवादास की होगी। सत्रह का सही विकल्प सी हो जाएगा। आगे है अठारह, अठारह सौ ईस्वी में कलकत्ता के पास श्री रामपुर में पहला छापाखाना किसने लगाया था? तो मैंने आपको बताया था इसमें थोड़ा संशय है, ए या सी में हो सकता है, तो देखते हैं सी आप मान सकते हो, बाकी देखते हैं क्या होगा ऑफिशियल आंसर की में। अगला प्रश्न है उन्नीस, चूरन साहब लोग जो खाता सारा हिंद हजम कर जाता, पंक्ति भारतेंदु के किस नाटक से ली गई है? अंधेर नगरी चौपट राजा, मतलब अंधेर नगरी है ये नाटक इनका। उन्नीस का सही विकल्प ए हो जाएगा। तो कई बार ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि अंधेर नगरी किस विधा की रचना है? नाटक तो है पर ये प्रहसन है, प्रश्न याद रखिए प्रश्न बनता है। कई बार ये प्रश्न भी बनता है कि जो भारत दुर्दशा है ये किस प्रकार की रचना है? तो यह नाट्य रासक, ये भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है बीस, चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूंथा जाऊं, किसकी पंक्ति है? माखनलाल चतुर्वेदी की। बीस का सही विकल्प बी हो जाएगा। आगे है इक्कीस, दुखी जीवन की कथा रही क्या कहूँ आज जो नहीं कही, किसकी पंक्ति है? तो ये हो जाएगी निराला जी की पंक्ति। इक्कीस का सही विकल्प डी हो जाएगा। दोस्तों अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप के साथ नहीं जुड़े हैं तो आप उनके साथ भी जुड़ सकते हो, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न है बाईस, मिट्टी की बारात धरती में क्या है? मिट्टी की बारात धरती में उस जनपद का कवि हूँ, किसकी रचनाएं होंगी? त्रिलोचन शास्त्री की रचनाएं होंगी ये। बाईस का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है तेईस, तीसरे तार सप्तक में निम्न में से कौन सा कवि नहीं है? तो ये हो जाएंगे प्रभाकर माचवे, विकल्प ए सही हो जाएगा। बाकी केदारनाथ सिंह और प्रयाग नारायण त्रिपाठी ये होंगे। अगला प्रश्न है चौबीस, समकालीन कविता की काल सीमा प्राय क्या मानी जाती है? तो ये मानी जाती है उन्नीस सौ उन्नीस सौ पैंसठ से लेकर दो हज़ार तक। चौबीस का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर पच्चीस, पंचपात्र निबंध के निबंधकार का नाम बताइए। तो ये हो जाएंगे पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी। अगला प्रश्न है छब्बीस, अमृत और विष के लेखक कौन होंगे? तो ये हो जाएंगे अमृतलाल नागर। छब्बीस का सही विकल्प सी हो जाएगा।
अगला प्रश्न है सत्ताईस, हमजाद कुरु कुरु स्वाहा तथा क्याब किसके उपन्यास है? तो ये हो जाएंगे मनोहर श्याम जोशी के उपन्यास। आपको याद रखना है हमजाद, कुरु कुरु स्वाहा और क्याब किस विधा की रचना है? ये उपन्यास विधा की रचना है। कई बार विधाओं पर भी प्रश्न बनता है। अगला प्रश्न है एक सौ उन्नीस सौ छः, प्रश्न है अट्ठाईस उन्नीस सौ छः में सरस्वती में प्रकाशित एक अशर्फी की कहानी के लेखक कौन होंगे? क्या प्रश्न है? 1906 में सरस्वती में प्रकाशित एक अशर्फी की कहानी के लेखक कौन होंगे? तो ये होंगे विकल्प ए पंडित वेंकटेश्वर नारायण। ए सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न है उनतीस, शैलेश मटियानी के कथा संग्रह दो दुखों का एक सुख हारा हुआ, तीसरा सुख, चील और महाभोज आदि किस अंचल का चित्रण करते हैं? तो ये करते हैं विकल्प सी कुर्मांचल का। उनतीस का सही विकल्प सी हो जाएगा। कई जगह कुर्मांचल दिया है, कई जगह अल्मोड़ा दिया है। सी यहाँ पर हम सही मान सकते हैं। बाकी इसको भी ऑफिशियल आंसर की में देखेंगे। आगे है तीस, किस विद्वान की मान्यता है कि नाटक का उदय कठपुतली नृत्यों से हुआ था? तो ये था डॉक्टर पिशेल का मानना। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है इकतीस, बूढ़े मुंह मुहासे तथा तरंग किसके लिखे हुए प्रहसन है? तो देखिए मैंने आपको कहा था प्रश्न याद रखना, प्रश्न पूछे जाते हैं किसके हैं, तो ये हो जाएंगे राधाचरण गोस्वामी के। इकतीस का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है बत्तीस, सेना सभा किस तरह की संज्ञाएं होंगी? तो ये दोनों ही संज्ञाएं हैं समूहवाचक। बत्तीस का सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर तैंतीस, किस वाक्य में कर्म कारक का चिन्ह आया है? तो ये आया है विकल्प ए, मोहन को जाने दो। अगला प्रश्न है चौंतीस, अनिश्चयवाचक सर्वनाम का प्रयोग किस वाक्य में हुआ है? तो यहाँ पर चौंतीस का सही विकल्प हो जाएगा ए, उन्हें कुछ दे दो। अगला प्रश्न है पैंतीस, मुख्य क्रिया और सहायक क्रिया ये दोनों किस क्रिया के अंतर्गत आती हैं? तो ये पैंतीस का सही विकल्प हो जाएगा सी, संयुक्त क्रिया के अंतर्गत। अगला प्रश्न है छत्तीस, पूजा से पहले में किस तरह का संबंध बोधक है? तो यहाँ पर छत्तीस का सही विकल्प हो जाएगा बी, क्या है? अनुबंध बोधक। छत्तीस का बी सही विकल्प हो जाएगा। अगला है सैंतीस, इसमें पूछा गया है व्योम का समानार्थी शब्द क्या होगा? तो ये हो जाएगा अंबर। अगला है उनतालीस, खिचड़ी किस प्रकार का शब्द है? तो खिचड़ी हो जाएगा देशज शब्द। उनतालीस का सी सही विकल्प हो जाएगा। आगे है चालीस, किस समास में समस्त पद का प्रयोग क्रिया विशेषण के रूप में होता है? तो यहाँ पर जो चालीस का सही विकल्प हो जाएगा अव्ययी भाव, सी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर।
अगला प्रश्न है इकतालीस, इसमें पूछा गया है अष्टाध्यायी का विग्रह क्या होगा? तो ये हो जाएगा विकल्प बी, आठ अध्यायों का समाहार। आगे है बयालीस, अतिवृष्टि में उपसर्ग कहाँ पर है? तो ये प्रश्न कंफ्यूजिंग है, तो यहाँ तो इसका ए होगा या तो बी होगा। देखते हैं ऑफिशियल आंसर की में क्या उत्तर होता है। तो दोस्तों इस बार की कमीशन में बहुत से प्रश्न ऐसे डाउटफुल छोड़ दिए हैं, पता नहीं क्यों ऐसे प्रश्न डाले हैं इन्होंने। कोई बात नहीं, ऑफिशियल आंसर की में देखेंगे क्या बनता है। अगला है फोर्टी थ्री, जिस तरह से संदेश प्रेषक से प्राप्तक तक पहुंचता है उसे क्या कहते हैं? अर्थात अगर कोई मैसेज सेंडर भेज रहा है रिसीवर तक, उसके मध्यम में मतलब जो उसके बीच की क्रिया को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है बीच के पोर्शन को माध्यम। फोर्टी थ्री का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है चौवालीस, जनसंचार संप्रेषण से क्या अभिप्राय है? तो ये हो जाएगा यहाँ पर जनता के लिए संप्रेषण। चौवालीस का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है फोर्टी फाइव, इसमें पूछा गया है दीवार समाचार पत्रों का प्रारंभ कहाँ हुआ था? तो ये प्रथमतः हुआ था आपके रशिया में, फिर इसके पश्चात पता नहीं कहाँ स्टार्ट किया है। विकल्प के अनुसार मैं सही उत्तर नहीं बता पाऊंगा आपको, सी हो सकता है पर डेफिनेट नहीं हूँ। अगला प्रश्न है फोर्टी सिक्स, भारत में टीवी कार्यक्रम कब से प्रारंभ हुए? तो ये हुए थे नाइनटीन फिफ्टी नाइन में, पर विकल्प में ये कहीं पर नहीं दिया है, तो आप विकल्प ए सही मान सकते हो। अगला क्वेश्चन है फोर्टी सेवन, पूछा गया है वाचन करते समय दो केंद्रों के बीच के विराम को क्या कहा जाता है? तो फोर्टी सेवन का सही विकल्प बताइए। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो होगा आई स्पैन, दृष्टि विराम। अगला क्वेश्चन है फोर्टी एट, पूछा गया है रचनात्मक साहित्य में भाव कल्पना और बुद्धि के अतिरिक्त चौथा तत्व कौन सा होगा? तो ये हो जाएगा शैली। फोर्टी एट का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है फोर्टी नाइन, पूछा गया है किस अनुप्रास में अन्वय से अर्थ में चमत्कार पैदा होता है? तो फोर्टी नाइन का सही विकल्प हो जाएगा लाटानुप्रास, बी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। आगे है फिफ्टी, इसमें पूछा गया है जहाँ उपमेय का उपमान पर आरोप किया जाता है वहाँ पर कौन सा अलंकार होता है? तो वहाँ पर होता है रूपक अलंकार। फिफ्टी का सही विकल्प बी। आगे है फिफ्टी वन, किस छंद में पहले और तीसरे चरण में तेरह और दूसरे तथा चौथे चरण में ग्यारह मात्राएं होती हैं? तो यहाँ पर फिफ्टी वन का सही विकल्प हो जाएगा दोहा। अगला प्रश्न है बावन, घनाक्षरी कवित में इकतीस वर्ण होते हैं, यति कितने पर रहती है, या यति का मतलब होता है विराम। तो बावन का सही विकल्प यहाँ पर ये हो जाएगा सोलह और पंद्रह पे।
अगला प्रश्न है तिरपन, मनुष्य के मन में स्थायी रूप से रहने वाले और उत्तेजना पाकर जागने वाले भाव को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है आपके स्थायी भाव। 53 का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है चौवन, श्रृंगार का स्थायी भाव बताइए। तो श्रृंगार का स्थायी भाव हो जाएगा रति। चौवन का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है पचपन, इसमें पूछा गया है भारतीय दृष्टि से महाकाव्य में कम से कम कितने सर्ग होने चाहिए? तो 55 का सही विकल्प यहाँ पर हो जाएगा आठ, सी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न है छप्पन, पूर्वापर संबंध जिस काव्य में अपेक्षित नहीं उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पर छप्पन का सही विकल्प हो जाएगा मुक्तक काव्य, बी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न है सत्तावन, इसमें पूछा गया है लक्षणा शब्द शक्ति के कितने भेद होते हैं? तो सत्तावन का सही विकल्प हो जाएगा चार, अर्थात सत्तावन का सही विकल्प सी। अगला प्रश्न है अट्ठावन, पत्रकारिता क्या है? पत्रकारिता तो अभिव्यक्ति की गहन साधना है जिसे वैचारिक क्रांति संभव है, किसकी उक्ति है ये? तो इस प्रश्न पे डाउट है दोस्तों, या तो अर्जुन तिवारी होगा या भोलानाथ तिवारी। देखते हैं ऑफिशियल आंसर की में क्या माना जाएगा। अगला प्रश्न है 59, जर्मनी के गुटेनबर्ग ने छापेखाने का आविष्कार कब किया था? तो ये किया गया था 1453 में, चौदह सौ तिरपन सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न है साठ, भारत में किसी भारतीय भाषा में छपने वाला पहला पत्र कौन सा होगा? तो यहाँ पर यहाँ पर भी थोड़ा सा डाउट क्रिएट कर दिया है इन्होंने, तो ए या बी में से हो सकता है, पर आप ए मानिए इसका सही विकल्प। अगला प्रश्न है इकसठ, हिंदी समाचार पत्रों के पाठकों की संख्या लगभग कितनी है? लगभग पंद्रह करोड़ के आसपास। इकसठ का आप ए मान सकते हो। अगला प्रश्न है बासठ, भारत में पहली फिल्म पत्रिका किसे माना जाता है? तो ये हो जाएगा मंच, जो कि इंदौर से प्रकाशित होती थी। सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा बासठ का। अगला प्रश्न है तिरसठ, मूक बधिरों की भाषा किस तरह की भाषा होती है? अवाचिक। तिरसठ का सही विकल्प सी। अगला क्वेश्चन है चौसठ, अखबार फारसी के किस शब्द का बहुवचन है? तो इसे स्किप कर देते हैं। अगला प्रश्न है पैंसठ, व्यंग्यात्मक लेख का मूल उद्देश्य क्या होता है? तो ये होता है सुधारना। पैंसठ का सही विकल्प बी। अगला प्रश्न है छियासठ, रामचरितमानस कितने वर्ष की सतत साधना से लिखा गया था? तो यहाँ पर या तो ए होगा या तो बी। तो चलिए देखते हैं ऑफिशियल आंसर की में क्या माना जाएगा। एग्जैक्ट डेट नहीं बताई है तो संशय है, दो साल कुछ महीने लगे थे इसमें, पता नहीं कौन सा उत्तर ये मानेंगे। चलिए छोड़ देते हैं इसको। अगला प्रश्न है सतासठ, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं होगा? तो यहाँ पर जो सही नहीं होगा तो वो होगा मानस का हंस, सूरदास का नहीं, तुलसीदास का ही होगा। तो यहाँ पर सी सही विकल्प मानेंगे।
अगला प्रश्न है अड़सठ पूछा गया है अरस्तु विरचित ग्रंथ निम्न में से कौन सा है? तो अड़सठ का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा पोइटिक्स। अगला प्रश्न है सिक्सटी नाइन, नव प्लेटोवाद का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो यहाँ पर सी सही विकल्प होना चाहिए, पर इसे भी पेंडिंग रख देते हैं। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी, बिडा कैसल और टेसो किस देश के साहित्यकार हैं? तो ये तीनों ही हो जाएंगे इटली के साहित्यकार। सेवेंटी का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है सेवेंटी वन, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने बिंबवाद का प्रवर्तक किसे माना है? तो रामचंद्र शुक्ल बिंबवाद का प्रवर्तक मानते थे एफ एस फ्लिंट को। सेवेंटी वन का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है ससियो श्केलोवस्की रोमन योकोबसन किस साहित्य धारा से जुड़े थे? तो ये जुड़े थे रूपवाद से। सेवेंटी टू का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी थ्री, सुकरात के पिता का नाम बताइए। तो ये हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, विकल्प डी सही ही यहाँ पर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी फोर, आलोचक बूचर के अनुसार अनुकरण का अर्थ क्या है? तो ये होगा विकल्प बी, सादृश्य विधान नहीं जैसा वह देखता है। बी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है सेवेंटी फाइव, लुंजाइनस के अनुसार औदात्य रचना के किस तत्व में है? तो ये हो जाएगा विषय वस्तु और शिल्प दोनों में, सी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न है सेवेंटी सिक्स, इसमें पूछा गया है वर्ड्सवर्थ काव्य में कैसे लोगों का चित्रण करना चाहता था? तो ये करना चाहता था हम्बल लोगों का, अर्थात सामान्य लोगों का। सेवेंटी सिक्स का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर सेवेंटी सेवन पूछा गया है कॉलरिज और वर्ड्सवर्थ ने किस काव्य धारा को स्थापित किया था? तो ये किया था स्वच्छंदतावाद को। सेवेंटी सेवन का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर सेवेंटी एट, इसमें पूछा गया है फारस के शासक के मंत्री बुजर्ज मिहिर ने किस संस्कृत ग्रंथ का अनुवाद फारसी में करवाया था? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प सी, पंचतंत्र का। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी नाइन, इसमें पूछा गया है भारत में अंग्रेजी को राजभाषा का स्थान कब मिला था? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा सेवेंटी नाइन का अठारह सौ सैंतीस। अगला क्वेश्चन है एटी, पूछा गया है भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन में किस विषय को लिया गया है हिंदी राजभाषा के रूप में? एटी का सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है एटी वन, प्रथम राजभाषा आयोग की नियुक्ति कब हुई थी? तो एटी वन का जो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा उन्नीस सौ पचपन में। अगला प्रश्न है सर्जनात्मक भाषा कैसी होती है? तो ये होती है मानक।
अगले जो दो क्वेश्चन है 83 और 84, इन्हें छोड़ देते हैं, इनका नहीं पता है क्या उत्तर होगा। अगला प्रश्न है 85 पूछा गया है, भाषा सौंदर्य, संदर्भ और भावार्थ आदि इनमें से नहीं रहता है। तो यहाँ पर होगा विकल्प सी सारांश लेखन। 85 का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 86, आयनीकरण, बोल्टता जैसे शब्द क्या कहलाते हैं? तो ये होंगे संकर या मिश्रित, सी या डी में थोड़ा संशय है। अगला प्रश्न है 87 पूछा गया है, किसी भी शास्त्र विशेष में प्रयुक्त होने वाले शब्दों को क्या नाम दिया जाता है? तो 87 का सही विकल्प हो जाएगा पारिभाषिक शब्द, 87 का ए सही विकल्प हो जाएगा। अगला प्रश्न है 88, लैपटॉप का आविष्कार 1968 में किसने किया था? एलान ने। 88 का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है 89, इसमें पूछा गया है आपसे अंग अंग मुस्कुराना का अर्थ क्या होता है? तो यहाँ पर जो 89 का सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प डी, बहुत प्रसन्न होना। अगला प्रश्न है चांदी का जूता मारना, इसका अर्थ क्या होगा? तो यहाँ पर जो 90 का सही विकल्प हो जाएगा रिश्वत देना। अगला प्रश्न है 91, धोती ढीली होने का अर्थ क्या होगा? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा 91 का, तो वो हो जाएगा विकल्प सी, डर जाना। आगे है 92, आकाश का पुष्प का अर्थ क्या होगा? तो यहाँ पर 92 का सही विकल्प हो जाएगा असंभव वस्तु, बी सही विकल्प हो जाएगा। आगे है 93 से लेकर 100 तक उचित पारिभाषिक शब्द का चयन करना है। तो जो 93 होगा तो इसका होगा सही विकल्प विकल्प ए सेवाभिलेख। आगे है 94 का हो जाएगा अनिवार्य भर्ती, 94 का सही विकल्प बी हो जाएगा। 95 इसका हो जाएगा अधि अधिपत्र, हाँ अधिपत्र सही हो जाएगा यहाँ पर वारंट का। आगे है 96, इसका हो जाएगा अनुस्मारक, रिमाइंडर का अनुस्मारक हो जाएगा। अगला है 97, इसमें जो सही विकल्प हो जाएगा निषेधाधिकार, 97 का सही विकल्प सी हो जाएगा। आगे है 98, 98 का हो जाएगा पुनर्अभिलोकन, 98 का डी सही विकल्प हो जाएगा। आगे है 99, इसका हो जाएगा स्थगन, ए सही विकल्प हो जाएगा। आगे है 100, इसका हो जाएगा पारपत्र। आगे दोस्तों अब हो जाते हैं साइकोलॉजी के क्वेश्चन स्टार्ट। तो मैं यहाँ पर आपको शुरू में ही बता देता हूँ, यहाँ पर जितना मेरा जो गैस लगेगी, गैस के आधार पर ही इन प्रश्नों के उत्तर आपको बताऊंगा। ये नहीं कह सकता हूँ कि डेफिनेटली ये जो मैंने बताए हैं सही होंगे ही, ठीक है ना।
आप इनमें थोड़ा खुद भी प्रश्न को ढूंढ सकते हो कि क्या उत्तर होगा। ये मेरी तरफ से एक पहल है कि सही होने चाहिए ये प्रश्न, क्योंकि साइकोलॉजी में उत्तर अलग ही तरीके के बताए जाते हैं। मान लीजिए हम ये बताएंगे कि यार इसका यही होगा, पर ये नहीं होता है। एग्जामिनर अपने ढंग का उत्तर बता देता है। कुछ एक तथ्यात्मक प्रश्न होते हैं जिनके की सही उत्तर होंगे। साइकोलॉजी में भी ऐसे प्रश्न होते हैं, पर कुछ एक ऐसे प्रश्न होते हैं जिनमें हमें डाउट रहता है। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो यहाँ पर पूछा गया है, शिक्षण की क्री शिक्षण की क्रीड़ा प्रणाली का जनक किसे माना जाता है? तो 101 का सही विकल्प यहाँ पर हो जाएगा फ्रोबेल। आगे है 102 पूछा गया है, छात्र गतिविधि का सिद्धांत किसने दिया था? तो 102 का सही विकल्प हो जाएगा बीनेट के द्वारा, डी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न है 103, साधारणतः छात्र अपने विषयों को नहीं पढ़ते हैं, इस संदर्भ में क्या होगा? तो यहाँ पर हो जाएगा शिक्षकों को जानने का प्रयास करना चाहिए कि उनमें अध्ययन के प्रति अरुचि क्यों है। अगला प्रश्न है 104, बच्चों की अनौपचारिक शिक्षा, तो बताना है क्या है ये? तो ये हो जाएगी विकल्प बी, उसके वातावरण से शुरू होती है। 104 का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 105, इसमें पूछा गया है कक्षीय शिक्षण के संदर्भ में हर्बर्ट ने 5 स्तरीय सुझाव दिए थे, उद्देश्य कथन स्तर है। तो यहाँ पर 105 का सही विकल्प हो जाएगा परिचय और प्रस्तुति के मध्य में आता है, बी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। यहाँ पर अगला प्रश्न है 106, किसने कहा था खेलकूद एक बच्चे की अंतर्जात नैसर्गिक प्रवृत्ति है? तो यहाँ पर 106 का सही विकल्प सी हो जाएगा, मैकडूगल के द्वारा ये कहा गया था। अगला प्रश्न है 107, शिक्षा की डाल्टन विधि का आरंभ करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो ये दिया जाता है आपके पार्कहर्स्ट को, बी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है 108, निम्न में से रचनात्मक मूल्यांकन के लिए कौन सा उपयुक्त साधन नहीं है? तो यहाँ पर मेरे हिसाब से विकल्प ए होना चाहिए सही, उपसतर परीक्षण, 108 का ए होगा। बाकी देखते हैं ऑफिशियल आंसर की में क्या इसका सही उत्तर मानते हैं। आगे है 109, इसमें पूछा गया है एक अच्छे शिक्षक के लिए संतोष की वस्तु है, तो क्या होगा संतोष की वस्तु? आदर और सम्मान, सी सही विकल्प हो जाएगा। अगला है 110, इसमें पूछा गया है निम्न में से किसे नैसर्गिक गुण का संकेत नहीं माना जाता? तो ये हो जाएगा लोगों से झगड़ा करना। अगला प्रश्न है 111, एक पाठ के अध्यापन के दौरान शिक्षक को किस स्तर पर अधिकतम संख्या में प्रश्न करने चाहिए? तो 111 का सही विकल्प हो जाएगा प्रगति स्तर पर, बी सही विकल्प हो जाएगा।
अगला प्रश्न है 112, इसमें पूछा गया है छात्रों को मुश्किल शब्दों का अर्थ समझाने में समझाने की व्यावहारिक पद्धति क्या है? तो ये हो जाएगा ये सभी। 112 का सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 113, भारतीय समाज के संदर्भ में शिक्षण एक चुनौती से भी ज़्यादा है, तो बताना है क्या आएगा यहाँ पर, तो ये आएगा विकल्प डी, सामाजिक असमानता के कारण। अगला प्रश्न है 114, इसमें पूछा गया है शिक्षक की एक गंभीर कमी हो सकती है, तो क्या होगी ये? तो ये हो जाएगी उसकी मानसिक अपरिपक्वता। क्या होगा? शिक्षक की एक गंभीर कमी हो सकती है उसकी मानसिक अपरिपक्वता। डी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ। अगला है 115, इसमें पूछा गया है शिक्षक व्यवसाय दूसरे व्यवसाय से बेहतर है क्योंकि, तो ये होगा उत्पादन अर्थात छात्र एक शिक्षक के लिए आत्मसंतुष्टि का जीवंत स्रोत होता है। 115 का सही विकल्प यहाँ पर बी मानेंगे। अगला प्रश्न है 116, इसमें पूछा गया है नैसर्गिक प्रतिभा होती है इसके कारण, तो बताना है किसके कारण होती है, तो ये होती है आनुवांशिक बनावट और वातावरणीय प्रेरणा के कारण। 116 का सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 117, इसमें पूछा गया है आईक्यू प्राप्तांक साधारणतः शैक्षणिक प्रदर्शन डैश से संबंधित होते हैं, तो 117 का सही विकल्प हो जाएगा पूर्णतः, बी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है 118, निम्नलिखित सिद्धांतों में से कौन सा पाठ्य योजना में शामिल नहीं है? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा ए, योजना की दृढ़ता। अगला प्रश्न है 119, क्रिया प्रसूत अनुकूलन मुख्यतः जोर देता है इसकी भूमिका पर, किसकी भूमिका पर? तो ये हो जाएगा पुनर्बलन की भूमिका पर। 119 का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 120, पर्सनैलिटी की उत्पत्ति किस शब्द से हुई थी? तो 120 का सही विकल्प यहाँ पर हो जाएगा विकल्प बी, परसोना से। आगे आ जाते हैं अब हमारे पास जीके का सेक्शन। पहले एचपीजीके का सेक्शन आया है, देख लेते हैं। शनिदेव मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस स्थान में स्थित है? तो ये हो जाएगा विकल्प ए, लंबालू में। आगे है सारी मेला हिमाचल प्रदेश के किस स्थान में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है अर्की में। 122 का सही विकल्प ए। अगला प्रश्न है 123, भोजरी उत्सव हिमाचल प्रदेश के किस स्थान में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है चंबा में। 123 का डी। कर्थी हिमाचल प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? कुल्लू का होगा ये। आगे है पॉलिएंड्री इन द हिमालयाज पुस्तक के लेखक हैं बाई एस परमार। अगला प्रश्न है संजय विद्युत परियोजना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? किन्नौर में। और कई बार ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि भाभा जल विद्युत परियोजना कहाँ पर है? तो ये भी किन्नौर में होगी। हिमाचल प्रदेश राज्य सूचना आयोग का गठन किस वर्ष हुआ था? तो ये हुआ था 2006 में। 127 का सही विकल्प बी हो जाएगा। फिर पूछा गया है हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय के प्रथम कुलपति कौन थे? तो हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय के प्रथम कुलपति थे यहाँ पर विकल्प ए, डॉक्टर आर के सिंह।
फिर अगला क्वेश्चन है एक सौ उनतीस, इसमें पूछा गया है सन 1948 में चीफ कमिश्नर प्रोविंस के रूप में हिमाचल प्रदेश का गठन कितने जिलों के रूप में हुआ था या कितने जिलों के साथ हुआ था? तो ये हुआ था चार। एक सौ उनतीस का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। फिर है एक सौ तीस, इसमें पूछा गया है धामी गोलीकांड की घटना कब हुई थी? तो धामी गोलीकांड की घटना हुई थी सोलह जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को। एक सौ तीस का सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। आगे पूछा गया है एक सौ इकतीस, सन 1805 में कांगड़ा पर किसने आक्रमण किया था? तो ये किया गया था गोरखा कमांडर अमर सिंह थापा के द्वारा। एक सौ इकतीस का सही विकल्प सी हो जाएगा। फिर पूछा गया है एक सौ बत्तीस, फिरोज शाह तुगलक के आदेशानुसार किस मंदिर में 300 संस्कृत पुस्तकों का अनुवाद फारसी में कर दिया गया था? तो ये हो जाएगा विकल्प सी, ज्वालामुखी मंदिर में ये रखी गई थी पुस्तकें। अगला है मुक्किला ग्लेशियर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये हो जाएगा लाहौल स्पीति में। 133 का सही विकल्प डी। इसके पश्चात है 134, स्वान घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये ऊना में स्थित होगी। 134 का सही विकल्प ए। आगे है 135, सोलंग पर्वत चोटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये कुल्लू में स्थित होगी। 135 का सही विकल्प सी। आगे है 136, सी स्नॉट जो हाल ही में समाचारों में था, किस देश के समुद्र तट पर एकत्र होने की सूचना है? तो ये तुर्की हो जाएगा। फिर है एक सौ सैंतीस, ईगल एक्ट के नाम से हाल ही में किस देश द्वारा एक नया कानून लागू किया गया है? तो ये किया है यूएसए के द्वारा। एक सौ सैंतीस का सही विकल्प बी। आगे है एमबी एक्सप्रेस पर जो हाल ही में श्रीलंकाई समुद्र तट पर डूब गया था, किस देश का था ये? तो ये था सिंगापुर का। एक सौ अठतीस का सही विकल्प डी। इसके पश्चात आते हैं यहाँ पर रीजनिंग के क्वेश्चन। तो एक सौ उनतालीस में अगर आप इसे सॉल्व करते तो सही विकल्प आना था यहाँ पर बी। फिर है आगे, तो यहाँ पर दिशा वाला प्रश्न था, तो अगर इसे सॉल्व करते 140 को तो सही विकल्प यहाँ पर ए होता, पश्चिम। आगे है 141, इसमें एक कक्षा में बच्चों की संख्या बताई थी ये है, और पूछा था कि कौन सा बच्चा किस कतार में कहाँ पर खड़ा है। तो यहाँ पर जो सही विकल्प होगा तो होगा विकल्प डी, डाटा अपर्याप्त है। अगला क्वेश्चन है 142, ये नाते रिश्ते वाला प्रश्न था, इसमें पूछा था, ये प्रश्न पर लेना आप, सीधे उत्तर बता देता हूँ। तो इसमें आना पोता, विकल्प डी। अगला क्वेश्चन है 143, इसमें पूछा गया है दिल का दौरा इसके कारण पड़ता है। तो आपको पता ही होगा जैसे दिल का दौरा कई कारणों से पड़ता है, तो यहाँ पर हमने एलिमिनेट मेथड का यूज़ करना था। हृदय पे बैक्टीरिया का हमला, तो ये तो होना गलत, ये नहीं होता है। फिर है धड़कन रुकना, तो ये सही हो जाएगा। फिर है हृदय में खुद में खून की कमी होना, तो ये भी सही हो जाएगा। अज्ञात कारणों से हृदय के चालन में विकृति, तो यहाँ पर ये गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर दो विकल्प ऐसे हैं जो ठीक हो सकते हैं, बी और सी। देखते हैं ऑफिशियल आंसर की में इसका क्या उत्तर होता है।
आगे है स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो जो स्कर्वी रोग होता है ये विटामिन सी की कमी के कारण होता है। सी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न है 145, कपास तंतु की उत्पत्ति होती है, तो ये बीज से होती है। सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा। हाँ दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिएगा ताकि वो अपने उत्तर देखने में आसानी प्राप्त कर सकें। अगला क्वेश्चन है 146, एक सर्वाधिक प्रसिद्ध इंडो ग्रीक राजा जिसने भारत पर राज किया और अपने न्याय और प्रजा में लोकप्रियता के लिए जाना जाता था, तो ये कौन था? मीनांडर। बी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न है एक सौ सैंतालीस, उलेमाओं या मुस्लिम धर्म गुरुओं के अधिकारों को चुनौती देने वाला शासक कौन था? अलाउद्दीन खिलजी। यहाँ पर ए सही विकल्प हो जाएगा। अगर आपने कभी अलाउद्दीन खिलजी के बारे में नहीं पढ़ा है तो आप पद्मावती मूवी देखिएगा, वहाँ पर आपको अलाउद्दीन खिलजी के बारे में जानकारी मिल जाएगी, ठीक है ना। आपको मूवी देखने का भी फ़ायदा मिल जाता है और इतिहास की भी थोड़ी जानकारी हो जाती है। अगला प्रश्न है 148, महाराजा रणजीत सिंह ने अंग्रेजों के साथ 1809 में चिरस्थायी मित्रता संधि पर यहाँ पर हस्ताक्षर किए थे, तो ये किए थे अमृतसर में। अगला क्वेश्चन है 149, किस देश ने भारत में व्यापारिक केंद्र स्थापित करने का प्रयास नहीं किया था? तो ये होगा इटली। बाकी पुर्तगाल ने किया था, फ्रांस ने किया था और इंग्लैंड ने तो भारत पर राज भी किया था। अगला क्वेश्चन है 150, इसमें पूछा गया है चट्टानों को काटकर बनाई हुई एलिफेंटा गुफाएं किस कालखंड की हैं? तो ये होगा बागटक। अगला क्वेश्चन है 151, सती प्रथा को किस मुगल शासक द्वारा रोकने का प्रयास किया गया था? तो ये किया गया था अकबर के द्वारा। अगला प्रश्न है 152, इसमें पूछा गया है महात्मा गांधी द्वारा दक्षिण अफ्रीका में प्रवास के दौरान प्रकाशित पत्रिका का नाम बताइए। तो ये हो जाएगी इंडियन ओपिनियन, यहाँ पर सी सही विकल्प हो जाएगा। आगे है 153, सामाजिक भेदभाव को समाप्त करने से संबंधित मौलिक अधिकार कौन सा है? तो ये हो जाएगा समानता का अधिकार, यहाँ पर ए सही विकल्प हो जाएगा 153 का। अगला क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पर, सदन में स्पीकर अपने मताधिकार का उपयोग कब कर सकता है? तो ये हो जाएगा केवल मत की समानता के अवसर पर। मान लीजिए सदन में 5 पक्ष के और 5 विपक्ष के मत हो जाते हैं, तो इसी समय जब मतों में समानता आ जाती है तो ये जो सदन का स्पीकर अपने मताधिकार का प्रयोग कर सकता है। अगला प्रश्न है 155, उपराष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग की प्रक्रिया शुरू की जा सकती है। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा बी, केवल राज्यसभा में।
थोड़ा सा मुझे इस पर डाउट लगता है, बी या सी में होना चाहिए, मैं तो बी की तरफ जाऊंगा, बाकी देखते हैं ऑफिशियल आंसर की में क्या होगा। आगे है एक सौ छप्पन, International Bank for Reconstruction and Development स्थित है। तो जो International Bank for Reconstruction and Development bank कहाँ पर स्थित है? वाशिंगटन डीसी में। बी सही विकल्प हो जाएगा। आगे है एक सौ सत्तावन, आरबीआई निम्न में से किसके सामने करेंसी नोट जारी करता है? तो ये होगा इन सभी के सामने। अगला प्रश्न है, समुद्री हवाएं किसके दौरान चलती हैं या इसके दौरान चलती है, बताना है कि वो कौन सा कारण है। ये है दिन में समुद्र से ज़मीन की ओर। बी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, टैगा पट्टी इसके मध्य स्थित है। तो ये हो जाएगा विकल्प सी, शीतोष्ण घास मैदान और टुंड्रा। अगला क्वेश्चन है एक सौ साठ, निम्न में से किस नदी की सबसे बड़ी जल निकास द्रोणी है? तो ये हो जाएगा अमेज़न नदी। आगे है, कौन सा राज्य मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो ये हो जाएगा आपका गुजरात। अगला क्वेश्चन है, भारत में तांबे की खदानें कहाँ पर स्थित हैं? खेतड़ी में। खेतड़ी कहाँ पर है आप अवश्य बताइएगा। आगे हैं यहाँ पर आपके इंग्लिश के क्वेश्चन। यहाँ पर एम्बिकेबल का एंटोनियम बताना है, तो ये हो जाएगा हॉस्टाइल, सी सही विकल्प। आगे है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, इसमें ये सही विकल्प हो जाएगा विकल्प बी विनफॉल। आगे है एक सौ पैंसठ, तो यहाँ पर जो डैश है यहाँ रिक्त स्थान में क्या आएगा? तो ये आएगा विकल्प सी इन। आगे पूछा गया है ईडियम, तो ये हो जाएगा option B to be uncertain. आगे है हिंदी ग्रामर के क्वेश्चन। तो दोस्तों इस बार जो LT_Commission वालों की तरह बड़ा ही अलग पैटर्न घोषित किया गया था। इस तरह के जो हिंदी के क्वेश्चन तो अंत में कभी नहीं पूछे जाते थे, ये ग्रामर के थे, एक साथ पूछे जाते थे। ये इन्होंने अलग सा पैटर्न इस बार फॉलो किया है, आप इसको ध्यान रखिएगा, आपको आगे ये फ़ायदा देगा इस तरह आप ध्यान रखते हैं तो। तो चलिए देखते हैं, व्याप्त का संधि विच्छेद बताना है, तो व्याप्त का संधि विच्छेद हो जाएगा यहाँ पर बी जमा आप्त, सी सही विकल्प हो जाएगा। आगे है एक सौ अड़सठ, प्रश्न का बहुवचन क्या होगा? तो दोस्तों प्रश्न का बहुवचन प्रश्न ही होगा। कई बच्चे यहाँ पर गलत कर करके आए होंगे प्रश्नों, तो प्रश्नों नहीं होता दोस्तों। जैसे मान लो आपको उदाहरण देता हूँ, मैं कहूँगा अपने बच्चों को या स्टूडेंट्स को जो मेरे अंडर पढ़ते हैं उनको बोलूँगा बच्चों आपको आज सौ प्रश्न पढ़ के आना है। ऐसा तो नहीं बोलूँगा कि आपको दोस्तों आज सौ प्रश्नों को पढ़ के आना है, तो यहाँ पर होगा आपको सौ प्रश्न पढ़ के आना है। तो प्रश्न का बहुवचन प्रश्न ही होगा, प्रश्नों नहीं होगा, ठीक है। बाकी ऑफिशियल आंसर की में देखते हैं क्या उत्तर देते हैं इसका।
अगला प्रश्न है, शताब्दी में कौन सा समास है? तो शताब्दी में जो समास अगर मैंने जब ढूंढा था तो यहाँ पर आया था द्विगु समास, तो यहाँ पर ये विकल्प कोई नहीं है, ये कट हो जाएगा प्रश्न। अगला है 170, हुक्मी में प्रत्यय है, तो बताना है कि हुक्मी में कौन सा प्रत्यय होगा, तो ये हो जाएगा विकल्प डी, ई प्रत्यय।